नमस्ते दर्शकों, आपका बहुत बहुत स्वागत है इस वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि दुनिया के प्रमुख स्टॉक मार्केट्स कैसे रह सकते हैं बारह AUGUST दो हज़ार चौबीस से लेकर सोलह AUGUST दो हज़ार चौबीस तक। सबसे पहले मैं आप लोगों के सामने एक विनती करना चाहता हूं कि कभी भी मेरे वीडियो देखकर, मेरे वीडियो सुनकर, कभी भी मेरी रेंज सुनकर इंडिसेस के बारे में कोई भी ट्रेड ना ले, कभी भी ना ले, कहीं पे भी ना ले। यही आप लोगों के सामने मेरी एक विनती है। और मैं एक और बात आपको कहना चाहता हूं कि मैं खाली ज्योतिष और अंक ज्योतिष इस्तेमाल करता हूं अपनी भविष्यवाणी करने के लिए, तो इस बात का जरूर ध्यान रखें जब आप मेरे वीडियो देख रहे हो। देखिए, अगले हफ्ते की भविष्यवाणी मेरी ये है कि अगले हफ्ते स्टॉक मार्केट्स, दुनिया के प्रमुख स्टॉक मार्केट्स सपाट से लेकर नकारात्मक रह सकते हैं, फ्लैट टू नेगेटिव रह सकते हैं अगले सप्ताह। मगर उसका मतलब ये नहीं कि मार्केट्स ऊपर नहीं जा सकती नौ AUGUST दो हज़ार चौबीस के लेवल के ऊपर। हाँ, मार्केट्स बिल्कुल जा सकती हैं नौ AUGUST दो हज़ार चौबीस के लेवल के ऊपर, मगर वहां से एक गिरावट आपको देखने को मिलेगी। हाँ, ऊपरी लेवल से मार्केट्स गिरेंगे और मार्केट्स एक परसेंट या डेढ़ परसेंट नीचे जा सकते हैं नौ AUGUST दो हज़ार चौबीस के लेवल के नीचे। तो नौ AUGUST दो हज़ार चौबीस के लेवल के नीचे मार्केट्स एक से डेढ़ परसेंट टूट सकते हैं इस सप्ताह के दौरान। मगर जब शुक्रवार को मार्केट्स बंद होंगे तो आप मार्केट्स को नौ AUGUST के लेवल के आसपास देख सकेंगे। हाँ, या तो उसके नीचे देख पाएंगे या तो उसके आसपास देख पाएंगे। दुनिया के प्रमुख स्टॉक मार्केट्स का जो माहौल रहेगा वो सपाट से लेकर नकारात्मक रहेगा, फ्लैट टू नेगेटिव रहेगा। तो बस इतना ही मैं इस वीडियो में आप लोगों के सामने रखना चाहता था और अब मैं इस वीडियो को यहीं समाप्त करना चाहूंगा। जय माता दी, जय मां काली।